जय श्री राधा कृष्ण। देखो, माघ का पवित्र महीना बहुत ज्यादा फलकारी होता है, बहुत उत्तम फल देने वाला होता है। उस पर माघ की अमावस्या, उसके पुण्य फल के बारे में तो क्या ही कहा जाए। पूर्णिमा तिथि वैसे ही महा फलकारी होती है और माघ पूर्णिमा तो समझो कई हजार गुना फल देने वाली होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन स्नान दान का बहुत शुभ महत्व होता है। जो लोग माघ माह की पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान विष्णु की पूजा करते हैं उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है, साथ ही उन्हें भगवान विष्णु की कृपा भी मिलती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार माघ माह में भगवान विष्णु की पूजा करने का विशेष महत्व है, साथ ही स्नान करने का भी बहुत अधिक महत्व बताया गया है। जो लोग इस माह में स्नान दान करते हैं उन्हें सुख सौभाग्य के साथ धन और जो उनकी भौतिक इच्छाएं होती है, मतलब जो अभी की इच्छा है वो पूरी होती है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार इस दिन राशि के अनुसार दान करने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिलता है। मतलब दान तो हम सभी करते हैं, बट किसी विशेष राशि वाले व्यक्ति को किसी विशेष चीज का दान करना चाहिए, उससे उसे ज्यादा अधिक फल मिलता है। तो आज इस वीडियो में आपको राशि के हिसाब से बताती हूँ माघ पूर्णिमा पर किस चीज का दान आपको अधिक शुभ फल देगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट, जो चैनल पर नए हो वो अभी चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की जानकारी आपको मिल जाए। एक और चीज, अगर आप आने वाले व्रत त्योहारों का रिमाइंडर अपने फोन पर पाना चाहते हो तो पूर्णिमा लिखकर nine eight two one zero two five seven five one पर व्हाट्सएप मैसेज करें। चलिए अब चर्चा शुरू करते हैं। सबसे पहली चर्चा हम मेष राशि की करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार माघ पूर्णिमा के दिन मेष राशि वाले लोगों को सूर्य देव की पूजा करनी चाहिए और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए। साथ ही लाल वस्त्र, लाल चंदन और लाल मसूर का दान करना चाहिए। वृषभ राशि के लोग माघ पूर्णिमा के दिन खीर का दान करें, साथ ही रात में चंद्रदेव को सफेद फूल अर्पित करें। मान्यता है ऐसा करने से उनके बिगड़े काम बन जाते हैं। माघ पूर्णिमा के दिन मिथुन राशि वाले लोग जल में गन्ने का रस मिलाकर स्नान करें। साथ ही इस दिन हरे मूंग और वस्त्र का दान करना भी बहुत शुभ है। मान्यता है कि ऐसा करने से भगवान गणेश की कृपा मिलती है। कर्क राशि वाले लोग पूर्णिमा के दिन स्नान करते समय जल में पंचगव्य मिलाएं। नहाने के बाद सत्यनारायण भगवान की कथा करें और ब्राह्मणों को आटा और गुड़ का दान करें। मान्यता है इन चीजों का दान करने से नौकरी और कारोबार में तरक्की मिलती है।
सिंह राशि वाले लोग इस दिन किसी जरूरतमंद व्यक्ति को मिठाई का दान करें। मान्यता है कि मिठाई का दान करने से विवाह संबंधी सभी परेशानियों से मुक्ति मिलती है। अगर कोई और आपको परेशान कर रहा है तो उससे भी छुटकारा मिलता है। माघ पूर्णिमा के दिन कन्या राशि के जातक छोटी बच्ची को नारियल का दान करें। मान्यता है कि छोटी बच्ची को दान करने से कर्जे संबंधी परेशानियां दूर हो जाती हैं। पूर्णिमा के दिन तुला राशि वाले लोगों को तेल या घी का दान करना चाहिए। ऐसा माना जाता है इन चीजों का दान करने से दाम्पत्य जीवन मतलब मैरिड लाइफ खुशहाल रहती है। वृश्चिक राशि वाले लोगों को पूर्णिमा के दिन लाल कपड़े, दही, तिल और मूंगा का दान करना चाहिए। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। धनु राशि वाले लोग माघ पूर्णिमा के दिन सात पीले फूलों का दान करें। मान्यता है कि फूल का दान करने से जल्दी विवाह के योग बनते हैं। माघ पूर्णिमा के दिन मकर राशि वाले लोग तिल का दान करें। ऐसा करने से आर्थिक तंगी से मुक्ति मिलती है। कुंभ राशि वाले लोग पूर्णिमा के दिन काले कपड़े का दान करें। मान्यता है कि काले कपड़े का दान करने से किसी भी कार्य में सफलता मिलती है। माघ पूर्णिमा के दिन मीन राशि वाले लोग पीली चीज, पुस्तक, लाल वस्त्र और शहद का दान करें। ऐसा करने से बहुत लाभ होता है। ये चीजें मैंने आपको राशि के हिसाब से बताई हैं। इसके अलावा जो हम गर्म कपड़े, तिल और गुड़ इनके दान करते हैं वो तो सबको ही करना है, पर साधक अपनी राशि के हिसाब से किसी विशेष चीज का दान भी जरूर करें। इसी के साथ मैं उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। इससे संबंधित अगर आपके पास कोई भी कमेंट्स या सजेशन है तो प्लीज हमें लिखें। ज्ञान बांटने से बढ़ता है, इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी जरूर फॉलो करें। Please like, share and subscribe. Thank you. जय श्री राधा कृष्ण।